क्या मारा है भाई?
क्या इसने लेफ़्ट वाले को कब मारा?
तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक बड़ा न्यू गलत सीन से भरे पड़े pubg mobile gameplay video में। और आखिरकार कई महीनों बाद आखिरकार जाके Rozhok भर रखा है। काफी टाइम हो गया था यार, हर एक बंदा वहीं अपार्टमेंट में जिसको देखो वहीं पे पहुँचा पड़ा है। न जाने क्यों ऐसा क्या हुआ, अचानक से अपार्टमेंट भरने लग गए और अपार्टमेंट के चक्कर में Rozhok खाली पड़ा। दुख बहुत हुआ था, लेकिन आज फिर से वापस से Rozhok पे भीड़ आएगी और बहुत ज्यादा भीड़ आएगी। खैर उस भीड़ को थोड़ा आगे पकड़ेंगे, फिलहाल के लिए यहाँ से भर नहीं उतरे हैं और यहाँ पे भी भीड़ है।
तो भागे जा रहा है बड़वा। बंदा आ गया। लेफ़्ट को भाई लेफ़्ट से भी आ गया।
अब मेरे को सिर्फ और सिर्फ ये शॉटगन मिली है, लेकिन यार बंदों को पकड़ना ही होगा क्योंकि यहाँ पे लूट के नाम पे यही सब चीजें मिलती हैं।
एक मेरे पीछे पड़ रखा है यार। तुम्हारे नीचे तो हूँ मैं।
और ये वाला बंदा यार शॉटगन लेके हमारे भाई के पीछे पड़ जाता है। मैं कूदता हूँ, ये भगे जा रहा है पेटी बनाने के लिए, लेकिन हाँ यहाँ पे यार शॉटगन से ज़्यादा मैं पिस्तौल चलाना सही समझता हूँ। शॉटगन ऐसा है मिस हो गया तो दिक्कत भी हो सकती है, लेकिन पिस्तौल एक गोली मिस हो गई दूसरी चला दो। तो हाँ पिस्तौल चला चला के यहाँ पे दो और बंदे मैं पकड़ चुका था और इस बंदे की जो ये ऊपर पीक करके खड़ा था इसकी मैं एम के चौदह उठा लेता हूँ। अब इसी से पकड़ेंगे।
स्टेट दूँ क्या?
तेरे पे स्किन कहाँ से आई बे? पेन की।
साले आएगी नहीं। तुम जैसा फकीर थोड़ी ना। चले क्या?
अब यहाँ पे मैं आगे बंदों को पकड़ रहा हूँ और हमारे भाई यहाँ पे अपना सीन अलग ही चल रहा है। मेरे टीममेट लोग सकिन की बात कर रहे होते हैं, वैसे मेरे पे भी नहीं है कोई। खैर जो भी हो, यहाँ पे इन दोनों बंदों को पकड़ लिया था, एक बॉट भी पेला था, तो इस बॉट से मैं सकारी उठाता हूँ और काम आएगी ये, क्योंकि आगे पे उनको रिवाइव दिया जा रहा होता है। तो करना क्या था यार, मैं भी पहुँचता हूँ फटाफट।
दे दे रहा।
ये हाथी लैग हो रहा है।
अब यहाँ पे मैं अगर आते ही सकारेल चलाता तो कोई दिक्कत होती नहीं, बिल्कुल आराम से इनकी पेटी बन जाती। लेकिन न जाने क्यों मेरे को क्या खुजली होती है, मैंने बोला हम एम के चौदह चलाएँगे और कद्दू कुछ नहीं उखड़ता। एम के चौदह से बहुत गोली बर्बाद की, लेकिन नॉक न कर पाया। लेकिन आखिरकार जाके सकारेल से मैं इन दोनों तीनों बंदों की पेटी बनाता हूँ और इन्हीं के कपड़े उठा लिए। ठीक है यार, मतलब बढ़िया कपड़े हैं, यही उठा लेता हूँ। और ये कपड़े उठा के अब Rozhok पहुंच रहे हैं और यहाँ पे दबा के पिटाई होगी क्योंकि दबा के बंदे पहुंचे पड़े होते हैं। तो हाँ, यही तीन मंजिला गाड़ी लेके मैं पहुंच जाता हूँ Rozhok की ओर। कपड़े भी बिल्कुल हिलने डुलने वाले हैं। अब मेरे को लगा था यार यहाँ पे हमें अपार्टमेंट जाना पड़ेगा, लेकिन नहीं, यहीं पे बंदे मिलेंगे हमको, यहीं पे।
पेड़ में बंदे हैं। सुंदर पेड़ में बंदे हैं सामने वाले। वो देख देख दिख रहा है एक बंदा। बहुत अच्छा है।
अब यहाँ पर शोर तो हद से ज़्यादा हो रहा था और यार मैं मान नहीं सकता कि इतना ज़्यादा शोर एक अकेले बॉट के लिए हुआ हो। तो हाँ, यहाँ पे मैं एक बॉट को पेलता हूँ, एक बंदे को पेल दिया, लेकिन देखो उसके बाद बाकी बंदे कहाँ गए मेरे को समझ नहीं आ रहा होता। तो ये चीज़ ठीक से देखने के लिए मैं करता हूँ घर के ऊपर चढ़ाई।
ये देख इसके काम देख। काम देख साले के काम देख साले के। अब कुछ अब कुछ बहाना मारना चाहेगा? नहीं जाएगा हाँ नॉक दिया रोड पर।
और यहाँ पे पता चलता है Rozhok की पहाड़ की ओर से पूरी टीम रश कर रही है। दो लोगों को मैं नॉक कर चुका हूँ, दो और बाकी है यहाँ।
आ जाना। राइट में गया। भाग रहा है।
क्या मारा है भाई।
क्या दो, इसने लेफ्ट वाले को कब मारा?
और यहाँ पे तुम्हारा भाई ड्रॉप शॉट इतना तेजी से देता है कि मेरे टीममेट लोग को पता भी नहीं चलता मैंने लेफ्ट वाले को कब मार दिया। वैसे इतना, इतना तेज भी नहीं था, लेकिन काम चल गया। नहीं तो मेरे को लगा था मैं फंस गया, राइट पे भी बंदा लेफ्ट पे भी बंदा और मैं ओपन में। मैंने बोला अब एक ही चीज काम आएगी, वो है लेट के गोली चलाना। मैं लेटता हूँ, पहला बंदा सारी गोली मिस करता है, दूसरा बंदा सारी गोली मिस करता है, लेकिन मैं चिपका देता हूँ गोलियां। खैर यहाँ पे हम आखिरकार दबा के लूटते हैं। मेरे को लगा कि मामला खाली हो चुका है, चार पांच बंदे मैं पेल चुका हूँ, एक आध बोटों की भी पेटी बना दी। तो हाँ, यहाँ पे सारी पेटियां लूट के मैं पीछे जा रहा होता हूँ बोटों वाली पेटियां लूटने, लेकिन पीछे जाके पता चलता है कि मामला गंभीर है इधर।
ले जा ले। ये साला हाथी दुब्बा नॉक। वो देख बंदे सामने।
इनसे एक गोली टच नहीं हुई भाई बाय गॉड।
अब हमारे भाई को एक भी गोली टच नहीं होती। भैया बोलते यार ये लोग बेकार खेल रहे हैं। मैं बोलता हूँ यार मेरी हेल्थ को देखो, ऐसी तैसी कर दी उन्होंने। खैर यहाँ पे मैं बैंडेज वगैरह मारता हूँ और इस वाली दीवार पे आता हूँ, क्योंकि वो जो पीछे पतली दीवार पे मैं बैठा था वहाँ पे दिक्कत होगी। अब देखो यहाँ पे मैं अपने टीममेट लोग को बोलता हूँ कि इन्हें उकसाओ पीक करने के लिए, और उकस जाते हैं ये। क्या कोई शब्द है उकस जाना?
निकाले तो निकाले।
देख मैं निकलवाता हूँ।
आया तो निकल देगा। चल अब।
और यहाँ पे मैं बोलता हूँ कि चलो भैया आखिरकार Rozhok खाली हो गया, लेकिन नहीं।
Watch out!
अब यहाँ पे एक गाड़ी लेके बंदा आता है, कोई दिक्कत नहीं, उसको भी पकड़ लिया। मैं दोबारा से बोलता हूँ चलो भैया आखिरकार Rozhok खाली हो गया, लेकिन नहीं।
चुदिया चुदिया चुदिया। ये क्या बंदा है क्या? हाँ बंदा।
भाई दो दो बंदे हैं मेरे पे।
पीछे ना। वो ये सेक के पीछे राइट से आएगा।
वहीं रह तू कवर दे दे वहीं से। वहीं से कवर दियो।
राइट से आएगा। हील मार हील हील। चल इस पर डैमेज नहीं हुआ। मैं लेफ़्ट जा रहा हूँ ठीक है देखने। लेफ़्ट में आते चल आगे चलना आते कूदना।
और ये बंदा इतनी तेजी में लेफ्ट राइट करता है कि क्या ही बताऊं। मेरे को लगा यार ये पकड़ लेगा मेरे को, लेकिन मैं बच जाता हूँ। आखिरकार एक एम चिपक ही जाती है। खैर आखिरकार जाके हाँ इस बार पक्का खाली हो गया। Rozhok खाली हो जाता है। ये दो तीन बॉट मिलते हैं मेरे को, मैं धैर्य पैड उनकी पेटी बनाता हूँ और चल देते हैं अब Rozhok के अलावा कहीं और पे। काफ़ी टाइम बाद यार, काफ़ी टाइम बाद Rozhok पे इतनी हरियाली देखने को मिली। खैर यहाँ पे हम ऐसी गाड़ी घुमा रहे होते हैं, बंदे ढूंढ रहे होते हैं, और वैसे भी 24 किल अपने हो ही चुके थे। तो मैंने सोचा यार 6 बंदों को और धैड़ पैड़ पकड़ लेता हूँ, मजा ही आ जाएगा, 30 किल हो जाएगी। और इतने में ही ये होता है।
बेटा यहीं पे बंदे यहीं पे पहसड़ी वाले।
अब हमको पक्का नहीं पता था यहाँ पे कोई बैठा है कि नहीं, लेकिन उतने में ये एयूजी चलाते हैं और एयूजी चलाना भारी पड़ेगा इन्हें।
देखना कूद रहा है।
से बात करनी है। बंदा है नेट कर दिया।
अबे इससे पूछेंगे क्या करना चाह रहा था ये।
एक और बंदा है नुबड़ा यहीं पे है तो। <laughs> नुबड़ा। नेट से नॉक हो गया। भाई हत्ती इतना बड़ा नुबड़ा है तो क्या बताऊँ।
यार
अब आपको सीढ़ियों पे नेट वाली ट्रिक तो पता ही होगी। जब भी रस होता है यार, लोग क्या करते हैं, सीढ़ी पे उठा के नेट पटक देते हैं। कोई नॉक नहीं होता, ऐसा बहुत ही कम होता है कि कोई लपेटे में आ जाए उस नेट के। लेकिन हमारे भाई भाई को खुजली होती है सीढ़ी से जाने की। भैया जी सीढ़ी से जाते हैं और उस नेट के लपेटे में आ जाते हैं। मैंने यार बहुत बहुत ज़्यादा टाइम हो गया ये ट्रिक को काम आते हुए देख, लेकिन आज देख लिया, वो भी अपने टीममेट के अगेंस्ट। खैर यहाँ पे हम ऐसी पेटियाँ लूट रहे होते हैं, ड्रॉप लूट रहे होते हैं और ऐसे ज़बरदस्ती मार कर रहे होते हैं गाड़ियों को। अब यहाँ पे बिल्कुल सन्नाटा होता है, लेकिन फिर अचानक से ही
Enemies ahead!
Jets किया है।
Marked a vehicle.
ये ले। थोड़ा सा बना दिया। अरे अच्छी बेटे।
और ये थे हमारे ड्रॉप के रक्षक। भैया जी यहाँ पे लेटे पड़े ड्रॉप पे निगरानी रख रहे हैं। खैर जो भी ये ड्रॉप का रक्षक आखिरकार उठ के दीवार लगाता है, लेकिन उसके बाद भी मैं पकड़ ही लेता हूँ इसको।
ब्लेम गेम खेल रहे हैं फिर मैं बोट में जाता हूँ स्किल लगा के आता हूँ अपनी। फ्लेक्स करके आता हूँ बोट। मत फोड़ यार मत फोड़ यार भाई। अबे यार ऐसा क्यों किया तुमने यार?
अब हमारे भाई पे बोट की एक महँगी सकीन होती है, कहाँ से आई मेरे को नहीं पता, गलती से मिल गई होगी। लेकिन भैया जी वही बोट की सकीन लगाने जा रहे होते बोट पे, लेकिन हमारे दूसरे भाई बोट को पहले ही फोड़ देते हैं। भैया ने बोला यार हम हम पे ना है सकीन तो तुम क्यों लगाओगे, तोड़ दिया बोट को। और हमारे भाई यहाँ पे हमारी गाड़ी को तोड़ देते, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, आगे जाके मैं दूसरी उठा लेता हूँ। खैर अब देखो गिन चुन के एक आखिरी बंदा बाकी होता है। हाँ मेरा सपना तो था तीस किल करने का, लेकिन कद्दू का सपना बिखर जाता है सपना। दो बंदे बाकी होते, दोनों को पेलने के बाद भी मेरी तीस किल नहीं हो सकती। लेकिन इससे पहले कि ये दोनों भी आपस में लड़के ठिल जाएं, इन दोनों को पकड़ लेता हूँ। मैं नहीं चाहता यार दो किल और कम हो जाए।
ओह ऐसे हेडशॉट दूँगा।
अब ये बन जाती है पहले बंदे की पेटी। ये उठ के भागने लगता है, हम लोग देख लेते हैं। वैसे ये दोबारा लेटता है लेकिन लेट के वापस बैठ जाता है। मैंने बोला यार लेटना बैठना क्या, कद्दू लेने पेटी बनाओ इसकी। इसको नॉक करके हम सीधा पेटी डालते हैं और देखो पेटी डालनी नहीं चाहिए थी, इसका टीममेट दिख जाता। लेकिन कोई दिक्कत नहीं यार, सर्कल ठीक ही ठाक छोटा है, ऐसे ही मिल जाएगा इसका टीममेट।
Marked a location.
जब मैं बकचोदी करता हूँ मार्क कर मैं जाता हूँ सांप बन के जल्दी उस पर ठीक है? सांप बना क्या?
और इसी के साथ हमारे आखिरी भाई मिल चुके हैं। सांप बन के लेटा पड़ा है आगे पे और वहाँ से लेट के गाड़ी पे नेट करना चाह रहा था, बच गए हम। खैर अब इसको पकड़ के पेटी डालते हैं।
पे क्या?
Enemies ahead!
ठीक है यहीं पे पक्का? दिख गया दिख गया मुझे दिख गया। नहीं मुझे पकड़ तो लेगा अगर यहाँ पर घास नहीं है।
भी यहाँ था मैं उस पे पेन फेंक के मारता।
अब यहाँ पे देखो मेरे पे नेड और मौलीबाजी सब कुछ करता है, लेकिन क्योंकि यहाँ पे मैं पेड़ के ऊपर चढ़ के बैठा हूँ तो बच गया जैसे तैसे, नहीं तो यार वो नेड और मौली बहुत ज़्यादा खतरनाक हो जाती है। खैर हमारे टीममेट लोग पहुँच चुके उसके पास और उसकी ऐसी तैसी करने वाले, परेशान करने वाले उसे।
जोन आंदे से नुबड़े जोन आंदे।
अब हमारे भाई बोल रहे होते कि यार उस बंदे को जोन आने दो। मैंने बोला जोन गया कद्दू लेने, यहीं पे पेटी डालूंगा। यहाँ पे यार वो मेरे एक टीममेट को नॉक तो कर देता है, लेकिन वो पेटी ना बना पाता, क्योंकि भैया जी चाहते थे वो दोनों बंदों को एक साथ पकड़े। तो हाँ वो डीपी लेके मेरे दूसरे टीममेट के पीछे पड़ता है। मैं यहाँ से सब कुछ देखे जा रहा हूँ कि मामला क्या चल रहा है। वो पहले लेटा पड़ा था, हमारे भाई ने उस पर दीवार लगाई, उठा दिया उसको, और उठने के बाद वो पीछे पड़ता है डीपी लेके, लेकिन बहुत देर हो जाती है, तब तक मैं उसको पकड़ लेता हूँ। लगता है गलती से हेडशॉट और जोन के बाहर ही उसकी पेटी बनती है। अब देखो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ 29 किलो है, एक बंदा एक बॉट और मैं पेल देता है यार 30 किलो जाते हैं। यहाँ पे यार 30 किल से कहीं ज़्यादा होते, लेकिन दो तीन बंदे इस मैच में जोन के बाहर टिल जाते हैं आखिर में, तो अपने को घाटा हो गया। खैर इसी के साथ चिकन चुकन हो जाता है। तो बस यार आज की वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते इस गलत सीन वाले गेम प्ले के लिए एक लाइक पेलना मत भूलना, और अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार करो सब्सक्राइब, और भी ऐसे गलत सीन वाले गेम प्ले, सस्ती कमेंट्री और, और भी गलत सीन के लिए। तो कल मिलते हैं यार, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। आज की वीडियो में इतना ही, बाय बाय।
बुढ़े जोन आंदे।
I feel paralyzed.